तो आज हम जा रहे हैं कोटेश्वर मंदिर और भद्रकाली मंदिर जैसे कि आपको पता है अभी मैं पहाड पे हूँ तो यह आज का मारा प्लान है जहां हम जाने वाले हैं तो उसी के रास्ते पे हम निकल चुके हैं और यह है गुपतेश्वर मंदिर जो आपको अभी अभी दो तीन सव मीटर का डाउंधिर ट्रैक करके अब हम पहुशने वाले हैं यह जो सामने आपको दिख रहा है ग्राउंड पे यह मंदिर के बाहर का ग्राउंड है यहाँ पे नीचे जर्णा है मंदिर में निगरे, पहले हम जा रहे है थातमूध होने के लिए उसके बार हम दशन करेंगे बहुत ठंडा है और मतलब बहुत सुन्दर नजारा है बहुत सुन्दर व्यू है और जहना भी नजदीक आने वाला है वह भी दिखाती हैं आप लोग को That's the way towards जहरना जो मैंने आपको उपर से दिखाया था अब हम उसके बिल्कुल ठीक सामने पहुचे हैं और यह जो बड़ा सज़रना आपको दिख रहा है इसके पीछे छोटी सी ओमया की मूर्ती आपको दिख रही होगी और इसके पीछे पूरी गुफा है अनन थोड़ा और देखने का है और यहां पुड़ा अंधेरा हो रहा है कुछ बिखी नहीं रहा है मूमी को flashlight लगा के देखना है आपको मेरे phone में दिख रही होगा है उप प्र इतना खषद ना हो कि मेरे phone में देखो आप इज लिवीगी वाहाँ देखा ना परता है कि मैं कुछ के ड़री यहां पर उस तो था यह देख के डरी यह यह । पानी आरहा है और हम यहां पैट के फोटो सी चाहरे थे और वहां का तो मैंने आपको दिखाई दिखाई दिया किता सुंदर वीव है और पूर आप पर दिख सकते हाँ बहुत प्यारी लोकेशन और वहां बड़ा वाला ज़र्णा है सब जिकेसे झदणा निकल रहा है वहां पर भी है और यह दी है और यह तो मैं दिखाई जर्णा प्रूरा ले बड़ाई पत्थर्णा के जैस कुरई आपर यहां पर बने हुए थिया के पथर्णा संदर मजारा है इक जर्णा महां पर भी आप की देख सकते हो yhtilláng Meanwhile यहां पर तो मच्रिया नहीं है लेकिन मच्री उस्ताइड है बहुत सुन्दर नजारा है और हम फोटो वीडियो बनाने के सक्टर में बीग भी गए हैं और हमसे पहले यहां पर 18 लोग थे बटाइबियो चले गए हैं हम दी बस जाने वाले मैं तो एक बर अंदर डर भी गई और सब तयार ओड़ रहे हैं ममी भी आ गई है और बहुत सुन्दर नजारा हमारा सो गाइस नीचे हाथ मुद होने के बाद हम मंदर के बाहर आ चुके हैं तो यह है मंदर का रास्ता और यहां से दो-तीन रास्ते हैं मंदर के उधर जाने के लिए तो यह जो नाला टाइप यहां से जा रहा है इस में से भी पानी जाता है तो अभी हम आए हैं मंदर के अंदर और मैं आपको दिखा थी फट अफट से यहां का 360 विव जादा चलना नहीं है थोड़ा सा ही है पर बिल्कुल चलने की थाकत नहीं है बहुत अच्छे से हमारे दर्शन भी हो गए और हम सेकेंड डेस्टिनेशन की तरफ यह उसका रास्ता जो की होने वाला है कोटीश्वर मंदिर अब हम फिर से डाउन हील ट्रैक करते हुए नीचे को जा रहे थे और हमें दिखें इतने सारे लोग तो हमें पता चला कि यह लोग सब मिलके गज्यों काट रहे हैं जो लोग पाह सब्सक्राएं प्षीश भी ले लिया है और यहां का बहुत सुन्दर सुन्दर सी शाहां जो रहे हैं पिछले 25 दश्चाश मिनट से हम इस कच्छे पक्क्या दाए चल रहे हैं और बिन पहुचे और यहां पहुंचे नहीं है इतना भीगे तब भी, वह नहीं हुआ, जो खामने लगी, वह जाके लगेगा यो, जैसे जैसे मंदिर के नजदीक जा रहे हैं, रास्ता उतना जादा पतला होते जा रहा है, और ये रहा सामने मंदिर, जो कि हम पहुच चुके हैं, मंदिर को मेरे पिछे देख रहा है, ये भी और बन रहा है, और फिलाल हम फिर से पहले हात मुद होने जाएंगे, और इसके बाद हम मंदिर पे जाएंगे, ये रोड हाली में बनी हुई है, इसको देखे ही, पता चल रहा है क्योंकि इसके पत्थर चुब रहे हैं पूरे, और एक नांगी और प्रेंटे हें आपे अर्व तू घुझे परें आपर ही है करना भी गार रचीम देवा में मिच़िए पोल के लिए परम पड़िन गूऑ zen खोगिंगें पकड़ तो यह है कोटेश्वर मंदर फिलाल यहां कोई नहीं है भी और यह शिवलिंग है और यह का मंदर है बहुत संदर कुछ नहीं दिखरा अंधेरा और वसे एक लाइब जली लिया यहां पे थहां दो तो ऊड़कान प्रिल शा भंपर्वड कहने भी यहां नहीं हां ग्रियागों भी लिढ गाने है जुद्स्राइब मासमो में नहीं है जुद्सरा ग्रेह ंडिया भी विजी अलेगे का नहीं दोपने लिया इतना अंधेर है कि कुछ दिखाई नहीं दे रहा है अभी यहां से बाहर निकलना है वैसे ही जैसा हम अंदर आये थे इसमर्ण ऐसे फिर हाट टेके से दूसरा ऐसे रखें यह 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 खुरने के बद और कि यह थोड़ा से कमन निची और ऐसे बाहर ले अब हम जाएंगे तिसरे नंबर पर अब हम जाएंगे इसरे नंबर पर मैंसे आजाओं मैंसे आजाओं इलेफॉन मैं आपाउंगे है से लेक्टी ट्राइब लुक्ति बढ़ जाओं गी मैं सारे बचाना ना जै हो भगवान जी तो ये था मेरा वीडियो होप आप सबको अच्छा लगा होगा मिक्शार टो लाक्ष्यों सब्सक्राइब तो मिलते मारे नेक्स व्लॉग में दफ तक ले बबाए और थेक्स वर पॉचिंग